स्वागत है आप लोग को mamta mithilanchal में। आज हम बनाएँगे लौकी और चना दाल की सब्ज़ी, बहुत टेस्टी है खाने में। तो आइए हम बनाते हैं lauki chana daal. तो यहाँ पे जो है मैंने लौकी एक के जी लिया है, उसको छील के कट करके धो के रख लिया है। और यहाँ पे हमने लिया है चना दाल। ये चना दाल मैंने आधा घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। और यहाँ पे हमने लिया है कुकर। कुकर में डाल देंगे हम एक गिलास करीब पानी और पानी में हम डाल देंगे लौकी जो मैंने रखा हुआ था कट करके। इसी में हम ऐड कर देंगे चना दाल। चना दाल के साथ हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक और हल्दी। नमक और हल्दी थोड़ा सा देने से क्या होता है, कलर, हल्दी देने से कलर अच्छा हो जाता है और नमक देने से चना दाल जो है जल्दी पक जाता है। इसके ऊपर हम थोड़ा सा पानी देंगे और इसके बाद हम इसको मिला देंगे। और अच्छे से मिक्स होने के बाद इसको हम ढक्कन जो है बंद कर देंगे और करीब तीन सीटी आने तक इसको हम पकाएंगे। यहाँ पे मैंने ढक्कन बंद कर दिया और इसको मैं रख देती हूँ गैस पे। तब तक हम जब तक वो सीटी लग रहा है उतना देर में हम जो है अपना मसाला रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने रख दिया था कढ़ाई गरम करने और इसमें मैंने डाल दिया सरसों तेल। सरसों तेल हमारा गर्म हो चुका है तो अब मैं इसमें ऐड कर दे रही हूँ पाँच फ़ोरन। ये पाँच फ़ोरन है, आप लोग चाहे तो मेथी जीरा भी ऐड कर सकते हैं अलग अलग से, लेकिन मैंने जो है पाँच फ़ोरन दिया। और यहाँ पे मैंने दिया थोड़ा सा खड़ा गरम मसाला, जैसे दालचीनी, लौंग, इलायची, ब्लैक पेपर, ये सब मैंने डाल दिया इसमें। अब ये हल्का सा चटक गया है तो इसके ऊपर हम डाल देंगे इसमें प्याज। प्याज को हमें दो मिनट के लिए पकाना है तो इसमें मैंने प्याज ऐड किया है। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। नमक देने से क्या होगा, हमारा प्याज जो थोड़ा जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। इसमें मैंने नमक ऐड कर दिया है और दो मिनट के लिए इसको हम पकाएंगे। दो मिनट हो चुका है तो अब मैं इसमें ऐड कर दी हूँ टमाटर। टमाटर देने के बाद भी हम इसको पकाएंगे ताकि टमाटर और प्याज जो है वो सॉफ्ट हो जाए अच्छे से। इसमें मैं अभी डाल रही हूँ अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची। ये मैंने जो है हल्का सा इसी तरह से क्रश करके डाला है। दरदरा पेस्ट जो है वो डाल सकते हैं, पेस्ट नहीं बनाएंगे क्योंकि पेस्ट देने से थोड़ा सा जो है वो उसका फ्लेवर अच्छा उतना नहीं होता है। तो मैंने हल्का सा इसको कूट दिया था। और यहाँ पे मैंने डाल दिया है हल्दी, थोड़ा सा लाल मिर्ची। मसाला आप लोग अपने से ऐड कर सकते हैं जितना आप लोग खाना पसंद करते हैं। और मैंने अभी डाला है आधा चम्मच धनिया। और इन सबको हम अच्छे से मिक्स करके भूनेंगे। मसाला को तब तक भूनेंगे जब तक इसमें तेल ना निकल जाए। और देख सकते हैं कि आप साइड से जो है तेल निकलना शुरू हो गया है। तो अब मैं इसमें कसूरी मेथी ऐड कर दूँगी और इसको हम अच्छे से भून लेंगे। मसाला हमारा भून चुका है तो मैं इसमें ऐड कर दूँगी थोड़ा सा गरम मसाला। गरम मसाला देने के बाद एक से दो बार इसको हम चलाएंगे।
अब हम इसमें डाल देंगे, यहाँ पे जो मैंने कुकर में रखा था उबाल के लौकी और चना दाल, वो हम डाल देंगे। lauki chana daal सब लोग बनाते हैं अपने अपने तरीके से, लेकिन मुझे ये तरीका बहुत अच्छा लगता है और मैं जब भी बनाती हूँ ऐसे ही बनाती हूँ और सभी लोग को बहुत पसंद आता है। मैं तो बोलूँगी कि एक बार आप लोग ज़रूर ट्राई करिए इस तरह से बनाना और हमें बताइएगा कि आप लोग को कैसा लगा हमारा ये वीडियो। तो यहाँ पे हमने एक चना दाल निकाल के देख लिया, तो चना दाल हमारा अच्छे से पक चुका है। तो मैं इसमें ऐड कर देती हूँ मसाला में और इसको हम अच्छे से मिक्स करके पकाएंगे। बच्ची हो या बड़ी, ये सभी को पसंद आने वाला है। इस तरीके से lauki chana daal बना के देखिए, बहुत टेस्टी बना है और बहुत अच्छा लग रहा है देखने में भी। इसका कलर देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अगर आप लोग बिना प्याज लहसुन का बनाना चाहते हैं तो प्याज लहसुन जो है नहीं डालिएगा तो भी बहुत अच्छा बनेगा, बस उसमें हींग की मात्रा थोड़ा सा देना होता है। तो मैं दोनों तरीके बनाती हूँ, प्याज दे के भी और बिना प्याज का भी बनाती हूँ, वो भी बहुत टेस्टी बनता है। और देखिए सब्जी में उबाल आ चुका है, तो मैं इसको एक बार चला के और गैस को बंद कर दूँगी। गैस का हम फ्लेम बंद कर दिए हैं। अब इसको मैं गार्निशिंग कर लेती हूँ हरे धनिए से, जो मैंने पहले से कट करके रखा हुआ था। तो चलिए मैं इसको सर्व कर लेती हूँ बाउल में। और यहाँ पे मैंने सर्व कर लिया है। आप लोग को हमारा वीडियो कैसा लगा तो आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।